बहुत समस्याएँ होती हैं। बरसात में क्या ऐसे भी बहुत समस्या है।
यहाँ के विधायक मंत्री लोग इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं।
और अभी टू व्हीलर से आने में लगता है कि कब गिर जाएंगे, किसका ब्रेन हैमरेज हो जाएगा।
यहाँ जल जमाव की स्थिति बना हुआ रहता है और यह रोड की स्थिति दयनीय है।
Bihar की राजधानी Patna में हम मौजूद हैं और Patna की स्थिति सड़कों को कितनी अच्छी होगी आपको देखकर ऐसा लगेगा कि क्या ये हम Patna में हैं या गांव में हैं। ये सबसे ज़्यादा पॉश इलाका कहा जाता है और वीवीआईपी इलाका। ये बोरिंग रोड है और कबीर रमन पथ इस सड़क का नाम है और इस मार्ग का नाम है। और सबसे बड़ी बात है कि केंद्रीय मंत्री का आवास है, ये पूर्व केंद्रीय मंत्री का आस पास में ही रविशंकर बाबू के मकान कहा जाता है। ठीक वहां तक सड़कें जो है वो बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन अगर उसी रास्ते के ठीक सामने अगर रास्ता एक गया है कबीर रमन पथ, वो रास्ता इतना घटिया है कि देखकर आपको शर्म आएगी कि मैं Patna में रह रहा हूं या कहीं ग्रामीण क्षेत्र में। ये सड़कें ग्रामीण क्षेत्र के कह सकते हैं। यहाँ से विधायक नितिन नवीन है और केंद्रीय मंत्री का बस मात्र पांच कदम पर घर है और उसके बावजूद भी सड़क की स्थिति इतनी गंदी है कि देखकर आपको शर्म आएगी कि मैं Patna में रह रहा हूं, क्योंकि बरसात के वक्त इस रास्ते में इतनी पानी लग जाती है। बड़े-बड़े बिल्डिंग बन चुके हैं, लेकिन बिल्डिंग होने के बावजूद भी सड़क का स्थिति इतनी जर्जर है। यहाँ पर कुछ महिलाएं हैं जो इस कॉलोनी में रहती हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे कि कितनी समस्याएं होती हैं जब इस सड़क पर चलने में कितनी समस्याएं होती हैं।
बहुत समस्याएँ होती हैं। बरसात में क्या ऐसे भी बहुत समस्या है। गाड़ी उड़ी से आने जाने में बहुत प्रॉब्लम होता है।
चुनाव के वक्त बड़े-बड़े वादे होते हैं, लेकिन क्यों, कौन है विधायक यहाँ के?
उसके बाद लोग भूल जाते हैं।
आप
नितिन नवीन है।
पथ निर्माण मंत्री हैं वो, कभी आपने उनसे ये बातें जिक्र किया आपने?
नहीं, बहुत लोग बोला है लेकिन वो लोग सुनते नहीं।
कभी मिले ही नहीं, चुनाव के बाद कभी आते ही नहीं है मिलने। उसके पहले बोलते हैं कि रोड बनवा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। और अभी टू व्हीलर से आने में लगता है कि कब गिर जाएंगे, किसका ब्रेन हैमरेज हो जाएगा गिरकर। एकदम खराब स्थिति है, एकदम जर्जर स्थिति है। बरसात तो बाद की बात है, डेली यूज में भी डेली आते हैं लोग, डेली आना जाना बहुत प्रॉब्लम है।
क्या नाम है इस रास्ते का?
ये कबीर रमन पथ, हाँ, नागेश्वर कॉलोनी, पॉश एरिया है, लेकिन स्थिति देख लीजिए रोड की क्या है।
अच्छा,
ये पॉश एरिया कहलाने कहलाने के लायक नहीं है। ये यहाँ बगल,
आप बगल में ही आपके केंद्रीय मंत्री का भी घर है, कभी आपने केंद्रीय
हाँ, लेकिन कोई किसी का ध्यान नहीं है।
उनके पास भी लोग बहुत लोग गया है।
मंत्री को हम्म,
मंत्री जी के पास भी लोग गए हैं।
हम्म, क्या बोलते हैं मंत्री जी, केंद्रीय मंत्री?
लेकिन वो लोग ध्यान अब क्या बनेगा बनेगा लेकिन ध्यान नहीं देते हैं।
तो देखिए, पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद और यहाँ से विधायक हैं नितिन नवीन और पथ निर्माण मंत्री हैं, क्योंकि उनका विभाग भी है। सबसे बड़ा बात यह है कि यहाँ के विधायक हैं नितिन नवीन और उनका विभाग भी है। क्या कहेंगे, ये क्या स्थिति हो रही है?
मैं यही कहना चाहता हूँ, माननीय मंत्री जी हैं, आपका नितिन नितिन विधायक जो हैं, आपका <clears throat> पथ मंत्री हैं और ये नागेश्वर कॉलोनी वीआईपी इलाका है, यहाँ जल जमाव की स्थिति बना हुआ रहता है और ये रोड की स्थिति दयनीय है, जिससे कोई इस पर विकास का मुद्दा पर आते हैं तो कहते हैं कि विकास की बात हो रहा है। तो ये रोड की स्थिति देखिए, जो नागेश्वर कॉलोनी इंपॉर्टेंट प्लेस है, अब यहाँ की स्थिति जर्जर है। मैं क्या कहूँगा, आप लोग देखिए और मेरा शुभकामना।
कितना दूरी पर केंद्रीय मंत्री का आवास है?
बस यहाँ से तीन दो मिनट के एरिया में है, उसमें पांच बार रोड बना, लेकिन इस रोड को कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं कि हाँ ये रोड उनके नज़र में है कि नहीं है, मैं नहीं जानता हूँ।
तो देखिए, बस मात्र पांच कदम पर उनकी दूरी पर घर है और केंद्रीय मंत्री, पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद, उनके घर तक सड़कें बहुत अच्छी दिख रही है, लेकिन आपके सड़कें क्यों इतनी गंदी है?
अब यहाँ के यहाँ के विधायक मंत्री लोग इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। ये नागेश्वर कॉलोनी पॉश एरिया है, परमानंद पथ का भी वही हाल है, पूरा रोड जर्जर स्थिति में है। कभी रमन पथ है, इसका भी यही स्थिति है। पता नहीं यहाँ के विधायक एमपी लोग क्या कर रहे हैं। न पार्षद का ध्यान है, न विधायक का ध्यान है, न मंत्री का ध्यान है। ये पथ निर्माण मंत्री हैं यहाँ के विधायक। मंत्री जी अभी एक्स मिनिस्टर हैं रविशंकर बाबू। इनके मंत्री बनने के बाद हम लोग देखे हैं कि दो बार रोड बन चुका है वो गोल्ड जिम वाला रोड, लेकिन ये रोड अभी तक ऐसे ही पड़ा हुआ है। यही स्थिति है। बरसात में बहुत बुरा हाल है, ऐसे भी अनदिना
अगर मान लीजिए कभी रोड में अचानक गिर जाता है तो उसका क्या स्थिति होगा? जो स्थिति तो दिख रही है, बड़े बड़े पत्थर निकले हुए हैं।
तो गिर रहे हैं, बहुत लोग गिरे ही हैं इसमें, बहुत लोग गिरे हैं, बहुत बच्चा सब यहाँ रहता है, सब सब लोग गिर गिरते रहते हैं। पूरा फ्लैट है यहाँ, बहुत सारा पॉश इलाका है, फिर भी वही हाल है रोड का।
तो देखिए, ये करीबन हज़ार दो हज़ार के आसपास लोग यहाँ रहते हैं और उसकी स्थिति ये है कि ये सड़कें काफ़ी सुंदर आपको दिख रही होगी, क्योंकि ये Patna का सबसे पौष इलाका कहा जाता है, कवि रमन पथ, और उसकी स्थिति ये जर्जर है। और बस पाँच कदम की दूरी पर केंद्रीय, पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर बाबू का मकान है, उनका आवास के तक बहुत अच्छी सड़कें आपको दिखेगी। लेकिन इस रास्ते पर अगर आप चल रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि आप हो, हो जाएं होशियार, क्योंकि ये Patna की सड़क है। और पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन जिस तरीके से दावा करते हैं कि हम Patna की सड़कों को पुल पुलिया से लेकर तमाम चीज़ें बन चुके हैं, पूर्व में रह चुके नंदकिशोर यादव पथ निर्माण मंत्री रहे, उस वक्त भी वही स्थिति थी और अभी नितिन नवीन है, उनके बावजूद रहने के बावजूद भी ये स्थिति सड़क की है। आप सोच लीजिए कि जब पाँच कदम की दूरी पर पूर्व केंद्रीय मंत्री का आवास है और उनके घर तक सड़कें बहुत अच्छी है, लेकिन आम नागरिकों के लिए सड़कें बस इसी तरह के आपको मिलेंगे। सिर्फ दावे कागजों पर होते हैं, ज़मीनी हकीकत कुछ और ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News।